अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूँ शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel अखंड मंथन। अग्नि तत्व के ग्रह मंगल अब 1 जुलाई 2023 को कर्क से singh rashi में प्रवेश कर चुके हैं। लगभग डेढ़ माह तक वो इसी राशि में रहेंगे, तो इसका क्या प्रभाव पड़ेगा आप पर, आइए इसी पर चर्चा करते हैं। मेष राशि के जातकों के लिए मंगल का ये परिभ्रमण पाँचवें भाव में होगा। आर्थिक दृष्टिकोण से अगर बात करें तो इस समय आपको कुछ लाभ मिल सकता है। स्वास्थ्य के क्षेत्र में आप अपने आप को पूरी तरह से स्वस्थ महसूस करेंगे। नौकरी या व्यापार करने वालों के लिए ये समय अपने टारगेट को पूरा करने के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा और उनको काफ़ी सपोर्ट भी मिलेगा और उन्हें सफलता भी मिलेगी। पति पत्नी या रिलेशनशिप में थोड़ी सावधानी आपको बरतनी पड़ेगी, नहीं तो वाद विवाद बढ़ सकता है। आपको उपाय क्या करना है, इस समय भगवान शिव की उपासना करनी चाहिए। इसके बाद बात करते हैं वृषभ राशि की, तो वृषभ राशि के लिए मंगल का ये परिभ्रमण चौथे स्थान में होगा। आर्थिक संबंधी बातों में आपको सावधानी पूर्वक आगे बढ़ना पड़ेगा। लाभ की अधिक आशा ना रखें। स्वास्थ्य संबंधी समस्या नहीं रहेगी, किंतु कभी-कभी मानसिक अशांति आपको परेशान कर सकती है। नौकरी और बिजनेस करने वाले लोगों के लिए ये समय काफ़ी परिश्रम करने वाला होगा और तभी इन्हें सफलता प्राप्त होगी। पति पत्नी या रिलेशनशिप में इस समय संबंध अच्छे रहेंगे और उपाय के रूप में आपको हनुमान जी की उपासना करनी चाहिए। मिथुन राशि के जातकों के लिए मंगल का ये परिभ्रमण तीसरे स्थान में हो रहा है। आर्थिक क्षेत्र में आप काफ़ी अच्छा कर सकते हैं और आप काफ़ी रिस्क लेने का एक तरह से विचार करेंगे और आपको इसमें सफलता भी मिल सकती है, किंतु आपको इस संबंध में सोच विचार करके ही कदम आगे बढ़ाना चाहिए। स्वास्थ्य संबंधी मामलों में आप अपने आप को पूरी तरह से फिट महसूस करेंगे। नौकरी करने वाले या बिजनेस करने वाले लोगों के लिए एक नया अवसर मिल सकता है और उसमें उन्हें सफलता भी मिलेगी। यदि आप पति पत्नी हैं या फिर किसी के साथ रिलेशनशिप में हैं तो दोनों के लिए ये समय अच्छा है। आपको भगवान शिव की उपासना करने से काफ़ी लाभ मिलेगा। बात करते हैं कर्क राशि के जातकों के लिए, तो मंगल का ये परिभ्रमण दूसरे स्थान में हो रहा है उनके, और आर्थिक क्षेत्र की अगर बात करें तो इस समय आपको अचानक बजट के बढ़ जाने से अधिक खर्च करना पड़ेगा या फिर आपका खर्च करने का जो मन है वो काफ़ी अधिक रहेगा। स्वास्थ्य संबंधी छोटी-मोटी कठिनाइयाँ आ सकती हैं। अगर आप नौकरी करते हैं या फिर व्यापारी हैं तो ये समय आपके लिए काफ़ी अनुकूल रहेगा। पति पत्नी के लिए ये समय काफ़ी अच्छा रहेगा। आपको हनुमान जी की पूजा से काफ़ी लाभ मिलेगा।
बात करते हैं singh rashi के जातकों की। तो singh rashi के जातकों के लिए मंगल का ये गोचर उनकी अपनी ही राशि में होगा। इस दौरान आर्थिक क्षेत्रों में ये समय आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ से आपकी इनकम बढ़ने के योग दिखाई दे रहे हैं। स्वास्थ्य संबंधी मामलों में आप निश्चिंत रहेंगे। नौकरी या बिजनेस करने वाले लोगों के लिए समय नई शुरुआत करने का हो सकता है। साथ ही बिजनेस करने की अनुकूलता भी देगा और यदि आप किसी नए प्रोजेक्ट में निवेश करने की सोच रहे हैं तो वो भी आपके लिए अच्छा रहेगा। पति पत्नी का जो ये समय रहेगा, अगर आप रिलेशनशिप में हैं या फिर पति पत्नी हैं तो ये भी समय एक दूसरे के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, लेकिन आपको तालमेल बिठाना पड़ेगा दोनों से, तभी शांति रहेगी, तभी आपको इसका आनंद मिल पाएगा। उपाय के लिए आपको इस समय गणेश जी की पूजा करनी चाहिए। बात करते हैं कन्या राशि के जातकों के लिए, तो कन्या राशि के जातकों के लिए मंगल का ये गोचर अपनी ही राशि से बारहवें स्थान में होगा। आर्थिक क्षेत्र में आपको सोच समझ करके आगे बढ़ना होगा। अचानक कोई बड़ा खर्चा आ सकता है। स्वास्थ्य संबंधी कुछ समस्या बेचैनी पैदा करेगी आपके मन में। नौकरी या बिजनेस करने वाले लोगों के लिए ये काफ़ी अच्छा समय रहने वाला है, लेकिन इन्हें काम के सिलसिले में बाहर जाना पड़ सकता है। पति पत्नी या फिर रिलेशनशिप में ये समय सावधानी बरतने का है, थोड़े मतभेद हो सकते हैं, तो इसे आपको बहुत धैर्यपूर्वक रह करके सुलझाना होगा। इस समय आपको भगवान शिव की उपासना से विशेष लाभ मिलेगा। तुला राशि के जातकों के लिए मंगल का ये राशि परिवर्तन ग्यारहवें स्थान पर हो रहा है, जो कि लाभदायी होगा। ग्यारहवें स्थान में मंगल का ये गोचर आपको आपके कार्यक्षेत्र में सफलता देगा। स्वास्थ्य संबंधी जो भी चिंताएं थी वह भी अब दूर होंगी। नौकरी या बिजनेस करने वाले लोगों के लिए ये समय मंगलकारी होगा, यानी लाभदायक रहेगा। पति पत्नी या फिर किसी के साथ अगर आप रिलेशनशिप में हैं तो गोचर की बदौलत तालमेल बना रहेगा। उपाय आपके लिए अच्छा रहेगा कि आप गणेश जी की उपासना करें। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए मंगल का ये गोचर दसवें स्थान में होगा, जो कि उनके लिए अच्छा रहेगा। अगर आर्थिक मोर्चे की बात करें तो इस समय आपकी आर्थिक स्थिति में काफ़ी सुधार होगा। स्वास्थ्य के बारे में छोटी मोटी चिंता आपको परेशान कर सकती है। नौकरी या फिर बिजनेस करने वालों के लिए ये समय कार्यक्षेत्र में नए ऑर्डर मिलने का हो सकता है, यानी अगर आप व्यापारी हैं तो आपको नए ऑर्डर मिल सकते हैं और अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो आपको नौकरी करने के दूसरे विकल्प भी मिल सकते हैं। आप अपनी जॉब को बदल भी सकते हैं। पति पत्नी या फिर रिलेशनशिप में रहने वाले लोगों के लिए गोचर के कारण कुछ परेशानियां हो सकती हैं। आपको हनुमान जी की उपासना करने से लाभ मिलेगा। धनु राशि के जातकों के लिए मंगल का ये गोचर नौवें स्थान में यानी कि भाग्य स्थान में होगा। इस दौरान आपकी आर्थिक स्थिति की बात करें तो आप किसी बड़े इन्वेस्टमेंट में पैसा डालें, इसके लिए आपको सोचना चाहिए, कोई बड़ा निवेश मत करिएगा अभी। और स्वास्थ्य के मामले में ये समय आपके लिए लाभदायक रहने वाला है। नौकरी या फिर बिजनेस करने वाले लोगों के लिए कोई ना कोई नए अवसर प्राप्त हो सकते हैं। पति पत्नी या फिर रिलेशनशिप में रहने वाले लोगों के लिए ये समय मध्यम रहेगा। आपको भगवान शिव की उपासना करनी चाहिए।
मंगल राशि के जातकों के लिए मंगल का ये गोचर आठवें स्थान में होगा। इस समय फाइनेंस के मामलों में संभल कर आपको व्यवहार करना होगा। किसी को उधार देने से बचें। स्वास्थ्य के मामले में ये समय आपके लिए थोड़ा परेशान करने वाला हो सकता है और विशेष रूप से छोटे मोटे एक्सीडेंट या इंजरी हो सकती है। नौकरी पेशा या बिजनेस करने वालों को विशेष रूप से अपने कार्य पर विशेष ध्यान देना होगा, नहीं तो आपको हानि हो सकती है। पति पत्नी या फिर रिलेशनशिप के मामले में मतभेद बढ़ सकते हैं, आपको ध्यान रखना होगा। उपाय के रूप में आपको हनुमान जी की उपासना करनी चाहिए। कुंभ राशि के लोगों के लिए मंगल का ये गोचर सातवें स्थान में होगा। इस समय फाइनेंस के मामलों में अचानक कोई खर्चा आ सकता है या फिर कहीं पर आपके पैसे फंस सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में इस समय आपको कुछ परेशानी हो सकती है। नौकरी या बिजनेस करने वाले लोगों के लिए इस समय कुछ फायदा हो सकता है, किंतु पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सावधान रहना पड़ेगा। पति पत्नी या फिर रिलेशनशिप में आपसी समझदारी से काम करना होगा, तभी शांति बनी रहेगी। उपाय के रूप में आपको माता दुर्गा की उपासना करनी चाहिए। और अब बात मीन राशि के जातकों के लिए, मंगल छठे भाव में होगा। इस समय आर्थिक क्षेत्र की बात करें तो आपको कुछ परेशानी हो सकती है। इस समय आपको स्वास्थ्य संबंधी समस्या भी आ सकती है, छोटी मोटी चोट भी लग सकती है। नौकरी करने या फिर बिजनेस करने वाले लोगों के लिए ये समय कठिनाइयों से भरा हो सकता है या फिर उनके सहकर्मियों द्वारा कुछ परेशानियां खड़ी की जा सकती हैं, तो आपको सावधान रहना चाहिए। पति पत्नी या रिलेशनशिप में इस समय आपके मतभेद बढ़ सकते हैं। इस समय आपको भगवान विष्णु की उपासना करनी चाहिए। तो आज के अंक में बस इतना ही। मिलते हैं नए एपिसोड में शीघ्र, तब तक के लिए हमें अनुमति दें। धन्यवाद, नमस्कार।